Good morning all of you, welcome to fillerform में आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। चलो आ जाइए सभी दोस्त, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। हमारी क्लासें लगभग पूरी हो चुकी थी मैथ की, ठीक है, मैथ की पूरी क्लासें हो चुकी थी। तो आज हम MCQ PYQ जो भी हैं वो आपको मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। चलो, और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर प्लीज़ बेल आइकन को दबाइए, जिससे क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और जिन्होंने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो, जिससे क्लास की इन्फॉर्मेशन आपको PDF, notes और क्लास के बारे में जो भी इन्फॉर्मेशन है, कोई क्लास बाई चांस आपकी नहीं भी हो पाती है कारणवश, तो आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। चलो, तो CTET और HTET के सभी के लिए 2022 के लिए आप सभी को पता है कि आपकी क्लासें स्टार्ट हो चुकी है और MCQ start हो चुके हैं, आपका कंप्लीट हो चुका था सभी का कोर्स लगभग, ठीक है, और MCQ आपके स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है। तो 9 बजे आपकी सोशल स्टडी की क्लास होती है, 10 बजे आपकी मैथ की क्लास, 1 बजे आपकी इंग्लिश की क्लास, CDP की क्लास आपकी 3 बजे, EVS की क्लास 6 बजे और हिंदी की क्लास आपकी 10 बजे होती है, ठीक है, सभी को पता है। यहाँ पर paper1st और पेपर सेकंड एकदम फ्री क्लासें मिलेगी आपको। चलो आ जाइए अब सभी अपने अपने दोस्तों के पास शेयर कर दो, और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं की क्लास, प्लीज़ लाइक कर दो क्लास शुरू करने से पहले, ठीक है। चलो क्लास शुरू करते हैं। और क्लास शुरू करने से पहले बता देता हूँ आपको, आज चालू होंगे आपके CTET MCQ important question, जो भी आपके exam की दृष्टि से जो question इंपॉर्टेंट है मैथ के अंदर, आपके जो भी MCQ में question आपसे आते हैं वो हम सभी इसमें आज बात करने वाले हैं, ठीक है। आ जाइए सभी, कोई भी क्वेरी हो question के अंदर तो आप उसे प्लीज़ ज़रूर बताइएगा, ठीक है। चलो देखिए, पहला question आपको ध्यान से देखना है। पहला question आपके सामने क्या लिखा हुआ है, देखो सभी के question इसमें मिक्स मिलेंगे, ठीक है, जितने आप question कर सकते हो उसके अकॉर्डिंग आप जितने कर सकते हो, ठीक है। आज हम देखने वाले हैं आप कितने question कर पाएंगे, जिससे आपका रिवीजन हो जाएगा जितनी क्लासें हमने की है, ठीक है।
चलो आपके लिए टाइम दूंगा मैं, आपका टाइम रहेगा, टाइम होगा आपके पास, वहाँ पे देख लीजिए आपका 20 से 30 सेकंड में लगेगा और इस question को करने में। तो जल्दी से इसका answer बताइए। ये सभी question हम किए हुए हैं, ध्यान से देखिएगा। ये सभी question आपके PYQ question है जो आपके प्रीवियस ईयर पेपर में आते हैं, वो सभी question इसके अंदर आपको दिखाई देंगे, ठीक है। और एक्स्ट्रा नए question भी आपको इसके अंदर मिल जाएंगे। चलो देखते हैं सबसे पहले इसका answer किसका आता है। चलो मैं भी बता देता हूँ, स्टार्ट कर देता हूँ। देखो रमेश व नरेश किसी कार्य को कितने दिनों में करते हैं? 6 दिनों में करते हैं। इन दोनों ने मिला कर कितना काम किया? रमेश है, ठीक है, और नरेश है, इन दोनों ने कितने दिन में काम किया? 6 दिनों में अपना कार्य पूरा किया है, ठीक है। यदि अकेला रमेश 10 दिन में करता है, यानी रमेश कितने दिन में किया? 10 दिन में, ठीक है। ऐसे question भी मैंने आपको बहुत सारे करवाए थे, इनसे रिलेटेड जितने question हो सकते हैं मैंने आपको ये question दिए थे। अब देखते हैं, बताओ अकेला नरेश उसको कितने दिन में पूरा करेगा, ठीक है, यही question है। अब मैंने कहा था आर एन, इन दोनों का क्या लोगे आप? एलसीएम लोगे, तो कितना एलसीएम आ गया इनका? एलसीएम आपके पास 30 आ गया, ठीक है। इसका 5 है और इसका हो गया 3, ठीक है। अब देखो रमेश और नरेश में एक दिन का कार्य कितना हुआ? एक दिन में इसने 3 कार्य किया, दोनों ने मिलकर एक दिन में कितना कार्य किया? 5 कार्य किया। और रमेश ने कितना कार्य किया एक दिन में? 3। तो अब बता सकते हो कि एक दिन में नरेश ने कितना किया? बिल्कुल रमेश, देखो रमेश का दिया हुआ है, रमेश प्लस नरेश बराबर आपका दिया हुआ है एक दिन में 5 कार्य करता है। रमेश का एक दिन का कार्य कितना है? 3 है, प्लस एन दिया हुआ है, नरेश का आपको निकालना है, ठीक है। एन का निकालना है, 5 माइनस आपका 3 हो जाएगा, एन का बराबर आपको 2 मिलेगा, मिल गया। यानी नरेश का एक दिन का कार्य कितना है? 2, ठीक है। अब देखो टोटल कार्य कितना है? 30। कितने दिनों में पूरा करेगा? तो आपको क्या करना है, 30 में डिवाइड करोगे 2 से, तो कितना हो गया आपके पास? आपके पास 15 डेज आपका राइट answer होगा, ठीक है। क्लियर है, समझ में आया? बताइए। 16 डे नहीं होगा, यानी 16 डेज नहीं होगा, आपका 15 डेज होगा, ठीक है। Good morning all of you, good morning, good morning. चलो अब बताइए इस question में किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो? किसी को भी नहीं है। चलें आगे, अगले question की तरफ चलें। चलो ठीक है, एक question और है इसी का कि आपके पास रहीम, करीम, सलीम किसी कार्य को 4 डेज में पूरा कर सकते हैं। यदि रहीम, सलीम, देखो ए लिखते चलो, लिखने से आपको क्या है कि आपका कोई भी question मतलब एरर नहीं होगी। रहीम दिया हुआ है, रहीम किया, करीम किया और सलीम किया, करीम प्लस सलीम, इन तीनों ने मिलकर कार्य कितने दिनों में किया, 4 डेज में, ठीक है, पूरा कर सकते हैं। यदि रहीम या ये देखो रहीम किया वह सलीम, ठीक है, तो देखो रहीम व सलीम उस कार्य को क्रमशः आ गया है। क्रमशः का मतलब है पहले जो रहीम है वो कितने दिनों में कर रहा है, 12 दिन में। कितने दिनों में करेगा, 12 दिन में आपका काम किया। उसके बाद में सलीम दिया हुआ है और सलीम उसे क्रमशः कितने दिनों में करेगा, 15 डेज में, ठीक है। यहाँ तक तो सभी का क्लियर है। यहाँ question में आपको यही प्रॉब्लम आती है, यहाँ थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, ठीक है। Good morning, good morning all of you. चलो अब ठीक है, अब आगे चलते हैं, समाप्त कर सकते हैं। ओके, तो बताइए अकेला करीम, करीम के बारे में पूछा गया है कि करीम उसे कितने दिनों में कंप्लीट करेगा, यही बात है। अब इस question को आपको कहाँ प्रॉब्लम आ रही है ये बताइए। अब इसका answer कोई बता देगा। अब देखो मैंने आधे question को सोल्व कर दिया लगभग पूरा, और question में जो लिखा है वही मैंने रखा है, एक्स्ट्रा मैंने अपने हिसाब से कुछ भी नया नहीं रखा है, ठीक है। अब जो भी करूँगा मैं, अब करेंगे आगे वाला, ये तो सभी question के अकॉर्डिंग दिया हुआ है, ठीक है। अभी तक किसी का answer नहीं आया है। देखो आप स्पीड से अगर प्रैक्टिस करोगे ना तो आपको जहाँ भी एरर आएगी तो मैं बताऊंगा, वहाँ पर वो प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी और अगले question में आपको वहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। चलो 2 के अंदर ए आया है, 10 डेज आया है, रोहित कुमार का ए answer आया है। चलो और किसी का? अब देखिए अगर सभी का कार्य डे दिया हुआ है ना तो तीनों का क्या कर लो आप, एलसीएम ले लो, इन तीनों का ले लोगे, यानी आपका एक दिन का काम आ जाएगा। और टोटल कार्य कितना हो गया, कितना लोगे आप, दूसरे के अंदर आपको क्या रखना होगा, 12 चौक 48 और 12 पंजे आपका 60, क्योंकि 60 मैंने एलसीएम रखा है। और एलसीएम क्यों रखा है, क्योंकि ये तीनों से डिवाइड है। देखो 4 से काटोगे तो आपके पास कितना बनता है, 15, 15 चौक 60 होता है इसलिए, और 12 पंजे आपका 60 हो गया। और इसके बाद में आपका देखो इसको तो पहले इससे किया तो आपका ये हो गया, इससे किया ये तो आपका ये हो गया। अब इससे करोगे तो आपका एलसीएम में कितना बनेगा, 15 चौक 60, ठीक है। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो बताइए, आगे चलते हैं। अब देखो इसने कहा है रहीम, करीम और सलीम तीनों ने मिलकर एक दिन में कितना कार्य किया? 15। उसी प्रकार रहीम ने एक दिन में कितना कार्य किया? 5 काम किया है, ठीक है। उसी प्रकार सलीम ने एक दिन में कितना कार्य किया है? 4, ठीक है। अब देखो, अब आपको देखो जिसके बारे में पूछा है उसके बारे में निकालोगे तो कैसे निकालोगे? तीनों ने मिलकर एक दिन में कितना कार्य किया साथियों? देखो R plus K plus S बराबर आपका एक दिन में कार्य किया है 15, ठीक है। देखिए रहीम का एक दिन का कार्य कितना है? 5। मैंने रहीम की जगह मैंने रखा 5 प्लस के का मतलब है आपका करीम, और करीम के बारे में पूछा है, करीम को इसी प्रकार यहाँ पर रख दिया, प्लस आपका दिया है एस, एस यानी सलीम, और सलीम ने एक दिन में कितना कार्य किया साथियों? 4, ठीक है, 4 रख दिया। देखो जिसने अभी HCF और LCM की क्लासें नहीं ली उसको LCM निकालने में प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। देखो ऐसी संख्या देखो, ऐसी संख्या देखो छोटी से छोटी आपको जिसमें तीनों से डिवाइड हो वो संख्या, तीनों से डिवाइड हो वो संख्या, ऐसी संख्या आपको रखनी है। अगर आप देखो 30 रखते हो, आपने सोचा कि हम 30 रख लेते हैं जिससे आपको देखो 15 से तो कट जाएगा लेकिन 12 से कटने में नहीं आएगा, तो आप ये नहीं रख सकते, ठीक है। ऐसी संख्या रखनी है आपको LCM में कि ये तीनों संख्या से कट सके, छोटी से छोटी, ठीक है, इस प्रकार। और मैंने आपको बताया भी था, ठीक है। चलो अब देखिए, अब इसको निकालोगे 15 आपके पास सभी का दिया हुआ है, 5 4 5 आपका 9 बनता है, बराबर आपका 9 अगर इधर चला जाएगा तो आपका कितना हो जाता है, 15 में से आपका 9 इधर निकल जाएगा। तो करीम का कितना हो जाएगा साथियों, करीम का कितना हो जाएगा, 6 आपका करीम का हो जाएगा। बताइए यहाँ तक तो सभी का चल गया है आपको पता। अब करीम ने एक दिन में कितना कार्य किया है, 6 कार्य किया है। टोटल कार्य कितना है आपके पास, कुल कार्य है 60, ठीक है, 60, और एक दिन में कार्य कर रहा है 6, तो आपका पता चल जाएगा कि कितने दिनों में करेगा। जब तो एक दिन में 6 कर रहा है तो आपका कितने दिनों में करेगा, 10 डेज, ठीक है। तो आपका राइट answer कितना हो जाएगा, 10 डेज आपका answer होगा। नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। स्टाइलिश है या फिर आपका नॉर्मली जो आपके लगा हुआ है वही है, अगर देखो वही है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अदर चश्मे आपके काम नहीं करेंगे, ब्लैक और अदर जो रंगीन होते हैं, ठीक है।
चलो यहाँ तक तो सभी का क्लियर है। आपका कितना answer आया है? 1 answer आया है, बिल्कुल सभी का क्लियर है। तो इसका राइट answer है 1। अब देखिए आपको एक question था, इस प्रकार का question मैंने आपको करवाया है, शायद 5-7 दिन के अंदर आपका ये question भी मैंने करवाया हुआ है, या इस प्रकार का होगा, लेकिन question था इसी प्रकार का। एक ट्रायंगल दिया हुआ है, उसकी भुजाएं दी हुई है, दो भुजाएं आपकी दी हुई है 11 और 15, ठीक है। यदि आपको परिमाप दिया हुआ है, पैरामीटर दिया हुआ है 36, तो आपकी इसको तीसरी भुजा निकालनी है, बिल्कुल करेक्ट होगा। देखो mcq चल रहे हैं, mcq चल रहे हैं, आपके exam नज़दीक है। अब जितने mcq आप कर सकते हो उतने करो। आपने जितनी क्लासें ली है, जितना आपका कवर किया गया है, उन सभी के बाद में आपको क्या करने हैं, mcq निकालने पड़ेंगे साथियों। mcq जितने निकालोगे, अब आपको देखो क्लासें पूरी हो चुकी है, जिन्होंने अभी तक क्लासें नहीं देखी है तो कृपया वो क्लासें ज़रूर देखें, उनमें आपको बहुत चीज़ें देखने को मिलेगी। अब आपके mcq start हो चुके हैं, तो जिन्होंने अभी तक क्लासें नहीं देखी पहले वाली, तो वो क्लासें ज़रूर देख लें, आपको बहुत हेल्प मिलेगी साथियों, ठीक है। 3 में बी answer है, देखते हैं। इजी था, इसमें कोई इतना टिपिकल question नहीं था। देखो एक ट्राइंगल दिया हुआ है, एक ट्राइंगल दिया हुआ है। देखो पैरामीटर में क्या होता है, पैरामीटर में तीनों भुजाएं ऐड करनी पड़ती है, बस इतना सा है। और देखो इसमें दिया हुआ है एक आपके पास दी हुई है 11 दी हुई है, ठीक है, एक साइड, दूसरी साइड आपको 15 दी हुई है, तीसरी साइड आपसे पूछी है। और अगर मैं तीनों को ऐड करता हूँ, ठीक है, 11 प्लस 15 प्लस x equal आपके पास देखो पैरामीटर 36 दिया हुआ है 36, मैंने 36 किया है। तो इसकी तीसरी भुजा बहुत आसान थी, ठीक है। इन दोनों को ऐड कर लो तो x बराबर 36 है, इन दोनों को ऐड करने के बाद इधर लेके जाओगे तो माइनस में हो जाएगी, और कितना हुआ 26। x की वैल्यू अगर निकालना चाहते हो तो देखो कितना हुआ है आपके पास 10 आपका राइट answer होगा। तो तीसरी भुजा आपके पास कितनी है साथियों, 10 आपका राइट होगा। अब बताइए बी answer क्यों आया है, अब कारण भी बता दीजिए, बी answer आपका क्यों आया है, आपने किस प्रकार से इसका answer दिया है 3 का, जो आपके बी answer आया था। नहीं, बी नहीं होगा आपका, बी नहीं होगा, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा।
ठीक है, पैरामीटर का फॉर्मूला क्या बताया था मैंने, पैरामीटर, ठीक है, या पेरीमीटर जिसे बोलते हो आप, ठीक है, इसका फॉर्मूला बताया था मैं A plus B plus C, ठीक है, ये आपका पैरामीटर था, यानी भुजाएं थी तीनों, और आपका अगर हाफ पैरामीटर पूछता है तो इसमें 2 का डिवाइड कर दो तो आपका हाफ पैरामीटर भी आ जाएगा। मैंने फॉर्मूला भी बताया था आपको, हीरोन का सूत्र बताया था कि नहीं बताया, जिसने क्लास देखी है उन सभी को पता होगा। हीरोन का अगर क्षेत्रफल दिया हुआ, अलग अलग भुजा दी हुई हो, एरिया निकालना हो तो आपको क्या निकालना था, पहले तो हाफ निकालना था, इसका मतलब होता है एस, ठीक है, सेमी पैरामीटर। अब इसको निकालते हो जब आप क्या करते हैं, एस होता है, एस माइनस ए बनता है, एस माइनस 2 बनता है। इस प्रकार आपको मैंने हीरोन का सूत्र भी बताया था। और अगर मैंने आपको एक चीज़ और बताई थी, अगर आपके पास कोई भी ट्रायंगल दिया हुआ है, उसकी हाइट दी हुई है, ठीक है, इस प्रकार आपको हाइट दी हुई है, अगर इसके अंदर भी आपको हाइट दी हुई है और बेस भी दिया हुआ है, तो आपको क्या करना है, कुछ भी नहीं करना, 1/2 इंटू आधार आपका करना है, ठीक है, बेस इंटू आपकी हाइट करनी है ऊंचाई, ठीक है, ये आपका बेस हो जाता है, ठीक है, ये बेस होता है और ये हाइट होती है, तो आपका answer इससे बन जाएगा, ठीक है, आपको उसको निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। देखो प्लेलिस्ट में जाओगे, प्लेलिस्ट में जाना है और प्लेलिस्ट के अंदर आपको सीटेट क्लास मैथ मिलेगी, उसके अंदर सारी किताब मतलब आपकी जो भी क्लासें हुई है वो सभी आपको मिल जाएगी, ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। चलो mcq start है अभी, और mcq clear कर लेना क्योंकि mcq आपको बहुत मदद मिलने वाली है, ठीक है। अब जितने हो सकते हैं, देखो क्लासें जिन्होंने नहीं देखी क्लासें जरूर देखिएगा, और उसके बाद में mcq की पूरी क्लासें, जितने mcq आपको मिल सकते हैं उन सभी को निकालना है, ठीक है। और फिर भी हम डाउट हो अगर रहता है तो हम एक दिन आपकी डाउट क्लासें लेंगे, ठीक है, उसके आपको जो भी डाउट हो कि आप वो पूछ सकते हो, ठीक है। चलो तो इसका राइट answer आपके सामने है, ठीक है। अब देखिए, अब इसमें आपका एक एवरेज वाला question नजर आया है आपको, इसमें ध्यान से देखिएगा और इसका राइट answer निकालिएगा, ठीक है। इस प्रकार के मैंने बहुत सारे आपको question करवाए थे।
Good morning all of you, good morning. Notes कहाँ मिले हैं सर? notes आपको मिल जाएंगे, साइट पे चले जाना और साइट पे आपको notes मिल जाएंगे, ठीक है। चलो देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है आपको, जैसे मैंने कहा है उसी प्रकार आपको निकालना है। देखो आप अगर एक एक लाइन को अगर सोल्व करते जाओगे तो आपको देखो इजी हो जाएगा सभी। आपको दिया हुआ है मंडे दिया हुआ है, ठीक है, ट्यूसडे दिया हुआ है, उसके बाद में आपको वेडनेसडे दिया हुआ है, और इन तीनों का आपके पास औसत दिया हुआ है कितना, 50, ठीक है। तीनों का औसत किससे निकालते हो? औसत आपको जब भी निकालते हो, एवरेज निकालते हो तो कैसे निकालते हो एवरेज? एवरेज आपसे निकालना हो तो आप क्या करते हो, कुल योग, जितनी संख्याएं हुई उनका कुल योग, ठीक है। और आपके पास संख्याएं कितनी है, 3 है, 4 है, 5 है, वो संख्या यहाँ पर लिखनी है कि संख्याएं कितनी है, ठीक है, इस प्रकार। अब देखो यहाँ पर देखो, अगर सोम औसत तापमान दिया हुआ है, औसत आपके पास ये दिया हुआ है, ठीक है। अगर आपसे पूछा है कितनी संख्या है तो आपको क्या करना, मल्टीप्लाई करोगे तो आपको इनका योग आ जाएगा, ठीक है। तो योग करने के लिए आपको किससे मल्टीप्लाई करने पड़ेगा, 3 संख्या है, 3 से मल्टीप्लाई कर दो, 5 3 आपका 15 हो गया, यानी आपका 150 आपका इन तीनों का क्या हुआ, योग हुआ है, ठीक है, टेम्परेचर का योग हुआ है। आगे पढ़ो, यहाँ तक तो आपका answer यहाँ बन चुका है। आपके पास दिया हुआ है ट्यूसडे दिया हुआ है, ठीक है, फिर आपके पास वेडनेसडे दिया हुआ है, प्लस आपको थर्सडे दिया हुआ है, यही दिया हुआ है, और इनका औसत तापमान 52 दिया हुआ है, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई कर दो फिर से 3 से, क्योंकि 3 ही संख्या है, ठीक है, 3 ही है आपके पास, 3 डे, तो इसलिए तीनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना बनेगा आपके पास 150, ठीक है, 156 यही बनेगा, ठीक है। अब आगे पढ़िए, यहाँ तक भी आपका क्लियर हो चुका है। अब आगे पढ़ोगे तो यदि गुरुवार यानी आपके थर्सडे का आपको दिया हुआ है कितना टेम्परेचर, आपके पास 50 दिया हुआ है, ठीक है, एवरेज नहीं है, टेम्परेचर खुद ही दिया हुआ है। चलो आगे पूछा है कि मंडे का टेम्परेचर क्या है, आपको यही पूछा है ना। अब देखो बहुत ईजी है, आपको कुछ भी नहीं करना है। या आपके पास देखो बड़ी संख्या कौन सी है, ये वाली है, यही है ना। अब आपको क्या करना है, जो भी ट्यूसडे दिया हुआ है, देखो लिख दिया मैंने ट्यूसडे, वेडनेसडे और थर्सडे, यही किया है। अब मैं इसके अंदर से माइनस करता हूँ, क्या चीज़ माइनस करता हूँ, मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे को, यही किया ना, Monday plus Tuesday plus Wednesday, इस पूरी संख्या को माइनस करूंगा, मतलब 156 के अंदर से कितना माइनस किया, 150, यही किया ना। देखो ध्यान से देखना है, साइट पे शो नहीं कर रहा या यूट्यूब पे आपकी क्लासें नहीं मिल रही।
बिल्कुल मिल जाएगा, सभी क्लासें उपलब्ध है, ugc net, CTET सभी की क्लासें उपलब्ध है, ठीक है। चलो आगे देखिए, अगर मैं इसको माइनस करता हूँ तो कितना होता है, ट्यूसडे हो गया, वेनसडे, आपका थर्सडे। तो पहले मैं माइनस मंडे से करूँगा तो आपका माइनस मंडे हो जाएगा, ठीक है। माइनस फिर इससे करूँगा अंदर वाले, तो ट्यूसडे भी माइनस का, और इसको भी क्या है, वेनसडे भी माइनस का, ठीक है, ठीक है। साइट पे कैसे नहीं मिल रही, अपलोड कर दी गई है कैसे, चलो मैं देखता हूँ। यहाँ पर कितना हुआ, 156 में से गया तो आपके पास बचा कितना, 6 है, ठीक है, यही हुआ ना। अब देखिए यहाँ पर ट्यूसडे से आपका माइनस का है, यहाँ प्लस वाला कैंसिल हो गया, ठीक है। वेनसडे से आपका प्लस है, यहाँ पर ये कैंसिल हो गया, आपका बचा क्या क्या है, थर्सडे बचा है और मंडे बचा है, यही बात है ना। इक्वल आपके पास 6 है, इसी वजह से आपका क्या है, थर्सडे की वैल्यू आपके पास दी गई है 15 दी हुई है ना, यहाँ पर मैंने रख दी 50, ठीक है। फिर भी किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो देख लेना। चलो माइनस आपका m बचा है बराबर 6 बचा है, ठीक है। अब देखो मंडे है, माइनस का है, इधर चला जाएगा, चलो कोई बात नहीं, इक्वल के मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर आएगा नहीं, मैं यहाँ पर कंप्लीट कर लेता हूँ। चलो यहाँ पर देखोगे तो देखो क्या है, यहाँ पर आपका जो 50 दिया हुआ है, यहाँ पर मैं पहले लिख देता हूँ जिससे आपको फिर आसानी रहे। अब ये संख्या आपके पास देखो, ये तो किधर जाएगी नहीं क्योंकि बड़ी संख्या है, प्लस की है, कोई बात नहीं, हम इसको लेकर नहीं जाएंगे, हम इसको लेकर आ जाते हैं इधर, ठीक है। तो 50 माइनस 6 और इस जो m है इसको इक्वल के इधर ले जाएंगे तो ये प्लस का हो जाएगा, तो आपके पास कितना बचा है, 44, यही बचा है ना, और ये m की वैल्यू है, यानी मंडे के दिन टेम्परेचर कितना था, 44 आपका मंडे के दिन टेम्परेचर था। ऐसे नहीं हो सकता, notes अपलोड कर दिए गए हैं, ठीक है। आप सभी के पास नंबर होंगे, नंबर सभी के पास होंगे, ठीक है। तो वहाँ पर आप कॉल करके उनसे पूछ लीजिए कि सर notes क्यों अपलोड नहीं हो रहे हैं, क्या कारण है, किस प्रकार होंगे, ठीक है। जिस किसी को भी कोई प्रॉब्लम हो तो वो पूछ लेना। तो राइट answer सभी के नज़र आ गया होगा, सभी को कोई प्रॉब्लम है इसमें, इस question में किसी को कोई क्वेरी है, प्रॉब्लम है तो पूछ सकता है, ठीक है।
1 नहीं होगा, इसको थोड़ा सा ध्यान से देख लेना, answer कोई बात नहीं, ठीक है, यहाँ मिसप्रिंट हो सकती है, लेकिन हम जो question कर रहे हैं वहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि हमने एकदम क्लियर किया है, ठीक है, ओके, ठीक है, ये डन है, किसी का कोई प्रॉब्लम है? 44 answer होगा। चलो आगे देखो, ध्यान से देखिएगा question को। 3 बॉयज है, औसत एवरेज भी इनकी दी हुई है, आयु भी, ठीक है, एज भी दी हुई है और उनका अनुपात भी दिया हुआ है, ठीक है, यानी अनुपात दिया हुआ है तो आपको प्रॉब्लम आनी ही नहीं चाहिए, ठीक है। सबसे छोटे लड़के की आयु ज्ञात करनी है, देखते हैं सबसे पहले answer कौन देगा इसका, ठीक है, ज़्यादा टाइम नहीं है आपके पास, ठीक है, मैं बताना स्टार्ट कर दूंगा, जितना जल्दी हो सके आपको करना है। इसका answer क्या आ रहा है सभी के पास? अभी तक नहीं आया, चलो देखते हैं। देखो मैंने जैसे कहा आपसे वैसे करोगे अगर एक एक question को समझते हुए तो आपका टाइम भी नहीं लगेगा, कहीं प्रॉब्लम भी नहीं होगी। question को ध्यान से पढ़ो। सबसे पहला काम आपको क्या करना, 3 लड़के दिए हुए हैं, ठीक है, और तीनों लड़कों को मैं रख देता हूँ कि ये एक ए है, एक बी है और एक सी है, यही बात है ना। 3 बॉयज मैंने रखे और उनका औसत आयु कितनी है। औसत का मतलब समझ गए होंगे, मैंने औसत आपको जब पढ़ाया था एवरेज, और उसमें बताया था कि औसत बराबर आपका क्या होता है, कुल संख्याओं का योग, कुल संख्याओं का आपको क्या करना है, का योग, ठीक है, ऐड करना सभी को, और आपके पास कुल संख्याएं कितनी है उनकी संख्याएं लिखनी है केवल, ठीक है। कुल संख्या जैसे 3 हो, 4 हो, जो भी संख्या हो, 10 हो, वो संख्याएं लिखनी है। उनका योग तो ऊपर लिखोगे नीचे। अब आपको जो भी पूछे, अगर एवरेज दिया हुआ है, अगर कुल संख्याओं का योग पूछे तो क्या करना, जितनी संख्याएं दी हुई है उससे मल्टीप्लाई कर लो। अगर मैं तीनों का योग पूछता हूँ, ठीक है, और तीनों का योग कितना है, देखो औसत आयु आपके पास कितनी है, 60 दी हुई है ना, 16। अब कुल संख्याओं का योग पूछता है तो कुल संख्याएं कितनी है, 3 ही है, तो 3 को मल्टीप्लाई कर दो तो कुल संख्याओं का योग कितना आ जाएगा आपके पास, 16 तिया 48, 48 बनता है। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये तो ठीक है। आगे देखिए, यदि उनकी आयु का अनुपात, अब उनकी आयु का क्या दिया हुआ है, रेशो दिया हुआ है, ठीक है। मैंने माना कि इसका रेशो है, यानी इसकी उम्र है कितनी, 4x है, ठीक है, इसकी उम्र कितनी है, 4x है, इसकी है 5x है और इसकी 7x है, ठीक है, यही किया है हमने। और इन तीनों का योग कितना दिया हुआ है, इन तीनों का योग आपके पास 48 दिया हुआ है। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब तीनों को अगर मैं ऐड करता हूँ तो बनता कितना है आपके आपके पास कितना बनेगा, आपके पास देखो बनेगा कितना, आपके पास 7 तो ये है, ठीक है, 7 तो ये है। अगर मैं इसको 5 ऐड करता हूँ तो कितने बनते हैं आपके पास 12, और 12 में से 4 ऐड करता हूँ तो आपके पास बनते हैं 16x, यही बनता है। और 16x के इक्वल आपके पास है 48, यही है। तो x की वैल्यू आपके पास कितनी होगी साथियों, 16 से डिवाइड करोगे तो 3 आपका बचेगा। अब एक बात बताइए, इनमें से आपको बड़ी संख्या यानी रेशो बड़ा कौन सा नजर आ रहा है? आपको बड़ा रेशा है 7, ठीक है। आपको देखो सबसे छोटे लड़के की पूछिए तो सबसे छोटा रेशो कौन सा है, 4। तो क्या करोगे, 4 दिया हुआ है, मल्टीप्लाई x की वैल्यू हमारे पास कितनी आई है, 3। तो 3 से हम अगर मल्टीप्लाई करेंगे 4 3 12, तो आपका राइट answer कितना होगा साथियों, 12 वर्ष, यानी 12 ईयर्स आपके लड़के की, छोटे लड़के की उम्र कितनी है, 12 ईयर्स। अगर आपसे पूछे कि बड़े लड़के की उम्र क्या है, देखो और क्या क्या question पूछे जा सकते हैं। बड़े लड़के की उम्र क्या है तो 7 को 3 से मल्टीप्लाई कर लो। और अगर ऐसे पूछे जाता है दो तो आपको तरीके आ गए। तीसरा question आपसे इस प्रकार पूछा जाता है कि छोटे लड़के और बड़े लड़के, यानी सबसे छोटे लड़के और सबसे बड़े लड़के के उम्र में कितना डिफरेंस है। तो देखो 7 तिया आपका 21 बनता है। अब 21 में से आपको 12 घटा देना तो आपका उम्र का अंतराल भी आ जाएगा। तो इस प्रकार आपको 2-3 question इसमें बनते हैं, जिस प्रकार आपको question इसमें बने मैं आपको बता दिया, ठीक है। अब आपको कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देखो एवरेज अभी यही बताया हूं कि एवरेज आपके पास कितना है, एवरेज तीनों की एवरेज आयु दी हुई है आपके पास 16 दी हुई है, 16 मैंने एवरेज की जगह लिख दिया 16, ठीक है। अगर आपको कुल संख्याएं मतलब कुल योग पूछा है, यानी इन तीनों लड़कों का योग पूछा है कि योग कितना होगा तीनों लड़कों का, तो आप क्या करोगे, कुल संख्याओं का योग पूछते हैं तो कुल संख्या कितनी है, कितने लड़के हैं, 3, तो 3 से अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो तीनों का योग आ जाएगा। तो 16 को अगर 3 से मल्टीप्लाई किया तो कितना हो गया, 48, इसलिए 48 आया है, ठीक है। अब कोई प्रॉब्लम, बढ़े आगे, चलो इसमें राइट answer आपका सी हो गया, ठीक है। अब देखिए 6 में question, 6 में थोड़ा सा ध्यान से देखा, देखो एवरेज के दो question हो गए हैं, ठीक है, कंपाउंड उसके भी दो हो गए हैं, ठीक है। इस प्रकार आपको question देखने को मिले। मेंस्ट्रुएशन का शायद एक हो गया है। चलो ABC, देखो एक एक चीज पढ़ोगे आपका कहीं भी प्रॉब्लम नहीं होगी, एक एक चीज आपको ध्यान से देखनी है। एवरेज दिया हुआ है, जब भी एवरेज दे मल्टीप्लाई कर लो जितनी संख्या दी हुई है। देखो ध्यान से पहले इस संख्या को पढ़ो, पहले question को एक बार नॉर्मली पढ़ लो कि ABC का औसत आपके पास एवरेज वजन कितना वेट दिया हुआ है, 45 kg।
kg, ठीक है। उसी प्रकार आगे दिया हुआ है कि ए और बी इनका एवरेज वेट कितना दिया हुआ है 14 kg। उसी प्रकार बी और सी इनका कितना एवरेज मतलब दिया हुआ है 43 kg, ठीक है। और आपको कितना क्या बताना है, आपको बताना है कितना बी का वजन बताना है, ठीक है। उसी प्रकार सबसे पहले अब पहली लाइन में चलो, आपके पास दिया हुआ है A plus B plus C। अगर तीनों का योग पूछा, देखो औसत वजन दिया हुआ है, तो वजन दिया हुआ है औसत में, एवरेज दिया हुआ है ना, कितने व्यक्ति हैं, 1 2 3 है, तो 3 को औसत से अगर मल्टीप्लाई करोगे तो तीनों का योग आ जाएगा, ठीक है। अगर मैं 45 को 3 से मल्टीप्लाई करता हूँ, अब देखो 3 से मल्टीप्लाई क्यों किया 45 को, 45 एवरेज है, ठीक है। अगर टोटल करने के लिए आपको 3 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो आपके पास कितना योग आ जाएगा ए बी सी का, अगर 135 कितना हुआ 135 हो गया। उसी प्रकार आगे बढ़ते हैं, यदि ए और बी का एवरेज भी दिया हुआ है, ए आपके पास दिया हुआ है, ए और बी का एवरेज आपके पास दिया हुआ है 14, ठीक है, 14 दिया हुआ है। संख्याएं कितनी है, दो संख्याएं हैं, दो से मल्टीप्लाई कर दो तो इन दोनों का योग कितना हो जाएगा आपके पास 80। उसी प्रकार आपको बी और सी का भी दिया हुआ है, उसी प्रकार आपको क्या दिया हुआ है, बी और सी का भी दिया हुआ है 43, ठीक है। और ये भी दो ही संख्या है, दो से मल्टीप्लाई कर दो तो आपके पास कितना बनता है 86 बन गया। यहाँ तक तो सभी का क्लियर है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं। अब आपको पूछा है कि हमको बी का वजन बताना है, केवल और केवल किसका वजन बताना है, बी का वजन बताना है। अब आगे देखो, यहाँ पर मैंने बी का वजन अगर आपसे पूछा है तो इसका मतलब आपको देखो क्या करना है, अगर इन दोनों को ऐड करते हो, इन दोनों को ऐड करते हो तो आपके पास कितना बनेगा, A plus B plus C, और बी दो बार है ना, एक बी को मैं यहाँ पर रख लेता हूँ, ठीक है। अब तो कोई दिक्कत नहीं है। अब इन दोनों को अगर मैं ऐड करता हूँ, इन दोनों को देखो ए आ गया और बी आ गया, मैंने ए प्लस बी कर दिया, उसके बाद में मैंने बी और सी कर दिया, तो बी और सी इस प्रकार लिख दिया, मैंने बी बाद में कर दिया और सी इस प्रकार। इन दोनों को ऐड करता हूँ अगर मैं, तो कितना आता है 6 हो गया, और 8 दूनी आपके पास फिर 16 हो गया, ठीक है। अब तो क्लियर है, यहाँ पर तो सभी का ठीक है। अब क्या करना है आपको, ध्यान से देखिए, ए बी सी इन तीनों का योग आपके पास देखो यार, ए बी सी तीनों का योग आपके पास 135 दिया हुआ, दिया गया नहीं दिया, दिया है। तो अगर मैं इस तीनों की जगह 135 रख देता हूँ, बी की वैल्यू पूछता हूँ, तो आपको क्या करना है, इसको इस तरफ जाओगे लेके तो ये माइनस का हो जाएगा, तो आपके पास देखो यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, बी की वैल्यू आपके पास कितनी हो जाएगी 166, इसके अंदर से अगर मैं माइनस करता हूँ 135, तो आपके पास राइट answer कितना बनेगा साथियों, देखो यहाँ पर हो गया आपका 1 और यहाँ पर बनेगा 3, तो आपका answer कितना बनता है 31 आपका राइट answer बनता है, ठीक है, 31 राइट answer बनता है। अब तो सभी का क्लियर है। देखो ए नहीं होगा, 20 नहीं होगा, थोड़ा सा ध्यान से देखोगे तो आपका ए नहीं होगा, आपका answer होगा 3। ठीक है, बिल्कुल सी answer होगा। ठीक है, अब बताइए इस question में किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो, या आगे चले, चलते हैं अगले question की तरफ। ठीक है, देखते हैं कितने question कर पाते हो। ये है आपके 3 राइट answer. चलते हैं अगला question. ठीक है, अब देखो इसमें सबसे बड़ी भिन्न, मैंने सबसे छोटी भिन्न के बारे में सिखाया था आपको, सबसे छोटी भिन्न किस प्रकार निकालते हो, सबसे बड़ी भिन्न किस प्रकार निकालते हो। एक एक नहीं, मैंने दो दो तरीके, तीन तीन तरीके भी आपको बताए थे। और जिन्होंने अभी तक पुरानी क्लासें नहीं देखी साथियों वो ज़रूर देखें, इसमें आपको बहुत फ़ायदा मिलने वाला है। ठीक है, चलो इसमें देखते हैं। जब देखो यहाँ पर अगर किसी को आता है तरीका तो आप बता सकते हो कि सबसे बड़ी संख्या या सबसे छोटी संख्या इसमें कौन सी होगी, दोनों बता दीजिए आप। तो इसमें पूछा सबसे बड़ी संख्या है, सबसे बड़ी भिन्न पूछी है आपसे। अगर मैं पूछूं कि सबसे छोटी कौन सी है और सबसे बड़ी, तो आपके पहले तो इसका answer दो कि सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है, उसके बाद में आपको answer देना है कि सबसे छोटी भिन्न किस प्रकार पता लगाओगे। ठीक है, अगर सबसे बड़ी भिन्न का पता लगा लिए तो छोटी में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। 7 में डी answer आया है, none of these, okay. B answer भी आया है, ए answer भी आया है। चलो देखते हैं इसमें answer आपका ए बी और डी answer में आ रहा है, ए बी डी answer आया है। चलो देखते हैं इसमें सबसे पहले answer किसका सही आया है। आपको मैंने रखा है इस प्रकार रखा है, ठीक है, आपको लिखने की जरूरत नहीं है, आप ध्यान से देख लो, मैं समझाने के लिए ये चीज़ें लिख रहा हूँ। ठीक है, अब आपको मैंने कहा था जब भी आपके भिन्न, देखो अगर यहाँ ऊपर कहीं भी संख्या इक्वल नहीं दी थी, मतलब बराबर नहीं दी हुई, या नीचे संख्या बराबर नहीं दी हुई, तो आपको सबसे पहले करना क्या है, इसको आपको तिरछा मल्टीप्लाई करना है, इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, तो 11 तिया आपका 33 होता है, 33 बनता है। और अगर इससे इसको मल्टीप्लाई किया तो कितना बनता है, 49 बनता है। ठीक है, अगर देखो इन दोनों में से आपका कौन सी संख्या बड़ी नजर आ रही है आपको, इन दोनों में से आपको देखो ये तो 33 रह गई और ये 49 है, तो बड़ी कौन सी है, ये वाली बड़ी है इससे तो। ठीक है, तो इसको तो मत रखो। अब आपको इन दोनों में देखना है कि इन दोनों में से बड़ी कौन सी, इन दोनों में से तो बड़ी कौन सी है, ये वाली है। अब इन दोनों में देखोगे तो पहले इस चीज़ को इससे मल्टीप्लाई करो तो 7 9 आपके पास 63 बनता है, और फिर 11 से इसको मल्टीप्लाई करोगे तो 55 बनता है, बनता है कि नहीं। अब बड़ी संख्या इसमें कौन सी है, 63 और 55 तो आपका छोटा है, तो आपकी बड़ी संख्या कौन सी बनी है? देखो यहाँ पर इस तरीके से भी आपकी ये वाली बड़ी है और इस तरफ से भी आपकी ये वाली बड़ी है, तो आपकी सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? ये वाली आपकी सबसे बड़ी संख्या है। अगर मैं पूछूं कि सबसे छोटी संख्या कौन सी है, तो साथियों देखो क्या करना है, इन दोनों में तो पहले आपकी सबसे बड़ी संख्या ये है तो इसको हटा दीजिए, अगर छोटी पूछे तब की बात कर रहा हूँ, ठीक है, ठीक है, तो ये आपकी बड़ी हो गई। अगर छोटी पूछता है तो आप इसको, ये बड़ी है तो इसको तो हटा दीजिए, इससे आपको तुलना नहीं करनी है। अब आपके पास दो संख्या बची है, 3/7 बची है और 5/9 बची है। इन दोनों में करके देख लीजिए, इनको करोगे तो 9 3 27 बनता है और 7 5 35 बनता है। अब छोटी संख्या कौन सी हो गई? छोटी संख्या आपके पास 27 है, तो आपकी कौन सी भिन्न छोटी होगी? आपके पास छोटी भिन्न आपके 3/7 होगी। तो सबसे बड़ी भिन्न आपकी कितनी है? ठीक है, लॉन्ग भिन्न आपकी कितनी है? ये वाली है। और स्मॉलेस्ट आपकी कौन सी है? ये आपके 3/7 स्मॉलेस्ट है। ठीक है, अब तो क्लियर है, अब प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए आपको छोटी बड़ी के अंदर। चलो, इसका राइट answer आपके सामने है। अब इसको देखिए, इस कार के भी मैंने बहुत सारे question आपको करवाए थे, ठीक है। इसका answer सबसे पहले कौन देगा? बहुत इजी question है, ठीक है, उल्टा नहीं करना है। इसका देखिए ध्यान से और इसका करिए, देखते हैं किसका answer सबसे करीब और अच्छा आएगा। जितना जल्दी आप answer दे पाओगे उतने question हम कवर कर पाएंगे, जितने आपकी कैपेसिटी है। देखते हैं कितने आप question, आपका कितना फ़ायदा आप उठा सकते हो, ठीक है। 15 20 15 20 30 भी कर लोगे तो मैं 30 भी करवाने के लिए तैयार हूँ, लेकिन आपको समझ में आना चाहिए। 10 question भी अगर आपके अच्छी तरीके से समझ में आए, वो 10 question आपको बहुत सारे क्वेश्चनों में मदद करेंगे। बस आपको समझने का तरीका आना चाहिए। अगर आपने क्लासें ली है तो उन क्लासों ने आपको ये सभी question इस प्रकार के देखने को मिले होंगे, और जिन्होंने क्लास नहीं देखी तो पहले आपसे विनती है कि आप उन क्लासों को ज़रूर देख लें, ठीक है, और अपने notes बना लें कि दोबारा आप उन क्लासों को देखने की आवश्यकता ही ना पड़े, ठीक है। जब आप उन क्लासों को देख लोगे तो आपको एहसास हो जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी है, ठीक है। चलो, C option, A option, C option, B option, okay, B A C A, okay. चलो देखते हैं। देखो मैंने आपको इस प्रकार के जब भी question करवाए थे, ठीक है, बार वाले, तो मैंने कहा था अगर जितनी संख्याओं के आपको ऊपर बार नजर आया है, ठीक है, 1 2 3, तो उस बार को हटते ही आपके नीचे कितना आ जाएगा, जितनी संख्याओं पर बार है तो उतने ही आपके पास कितने आ जाएंगे, 9 आ जाएंगे, ठीक है। जैसे मैंने आपको दिया है इस प्रकार का अगर ये question होता, ठीक है, इस प्रकार का आपको अगर ये question होता तो इसका answer क्या होता, 1/99, ठीक है, क्योंकि दो संख्याओं पर बार है इसलिए इसका answer ये हो जाता, ठीक है। जिन्होंने अभी तक क्लासें नहीं देखी है तो क्लासें जरूर देख ले पुरानी, जिससे आपको ये चीज़ें क्लियर हो जाएगी, ठीक है। इसका राइट answer आपके सामने बी है। चलो इस प्रकार का ये भी आपके मिल जाएगा, रेशो एंड प्रोपोर्शन के अंदर आपको इस प्रकार के question देखने को मिलेंगे। इसका answer देखिए, 9 का answer सबसे पहले कौन बताएगा? 9 का answer सबसे पहले कौन बताएगा? मैथ में कोई भी question टफ नहीं होता है, उसको समझने का तरीका आना चाहिए। अगर समझने का तरीका आपको आ गया है तो प्रॉब्लम कहीं नहीं होगी, कहीं भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। 9 में आपका ए answer आया है, 9 में answer ए आया है। चलो देखते हैं और किसी का answer, चलो देखते हैं, नहीं आया है अभी तक किसी का, देखते हैं कब तक क्या क्या answer आएगा, तब तक मैं आपको स्टार्ट करवा देता हूँ। ए बी सी तीनों की आपको रेशो दिया हुआ है, दिया हुआ है कि नहीं? बिल्कुल दिया हुआ है। अनुपात पूछा है आपसे, देखो किस किस का, ए बटे बी, ठीक है, ए बटे बी रेशो दिया हुआ है, बी बटे सी का रेशो दिया हुआ है, सी बटे ए का, यही बात है। अब देखिए आगे की बात करते हैं। आपके पास दिया हुआ है ए दिया हुआ है कितना, 2 दिया हुआ है, ठीक है। बी कितना दिया हुआ है, देखो ए की वैल्यू आपके पास ये है और बी की वैल्यू आपके पास ये है और सी की वैल्यू आपके पास ये है, ठीक है। ए की वैल्यू आपके पास 2 रख दिया है, बी की वैल्यू मैंने 3 रखी है, ठीक है, रेशो दिया हुआ है। बी की वैल्यू वही 3 है और सी की वैल्यू आपके पास 4 है। उसी प्रकार सी की वैल्यू आपके पास 4 है और ए की वैल्यू आपके पास 2 है, यही है। अब एक बात बताइए, अगर हम इस प्रकार आपको अगर दिया होता answer ऑप्शन में, अगर इस प्रकार के answer दिए होते तो आपका राइट answer ये हो जाता, ठीक है, ये आपका राइट answer हो जाता। लेकिन इस प्रकार का कोई भी answer आपको नहीं दिया हुआ है तो आपको क्या करना है, तीनों नीचे वाली संख्याओं का एलसीएम ले लेना है। क्या लोगे, एलसीएम। और देखो कौन सी संख्या, एलसीएम का मतलब क्या होता है, जो ये तीनों संख्याएं हैं ये तीनों संख्याएं उस छोटी से छोटी एक संख्या रखनी है और उसमें डिवाइड करना है। देखो 3 से आप 6 रखोगे तो 6 में रखोगे 3 से भी चला जाएगा, 2 से भी चला जाएगा, ठीक है, लेकिन 4 से नहीं जाएगा तो वो संख्या हम नहीं रख सकते। 8 से रखोगे देखो 4 से भी चला जाता है, 2 से भी चला जाता है, लेकिन आपका 3 से नहीं जाता, इसलिए 8 भी नहीं रख सकते। उसी प्रकार आप अगर 12 रखते हो और 12 रखते हो एलसीएम में 12 रखते हो तो आपको देखो 3 से भी जाता है, 4 से भी जाता है और 2 से भी जाता है। इससे छोटी संख्या आपके पास कोई है ही नहीं जिससे आपका इन तीनों से डिवाइड हो। अगर एलसीएम आपका 12 है तो आपको अब क्या करना है, सभी को 12 से मल्टीप्लाई कर दो। किससे करोगे, 12 से मल्टीप्लाई कर दो, आपका राइट answer हो जाएगा। 12 से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना होगा, 3 से आपका कट जाएगा, 3 चौक आपके पास 12, यानी 4 दूनी आपके पास बनता है 8, ठीक है। 4 3 आपका 12 बनता है, 3 3 आपके पास होता है 9, ठीक है। फिर रेशो दिया हुआ है, 2 से काटोगे 6 और 6 चौका आपके पास बनता है 24, ठीक है, 24। और ऑप्शन आपके पास इस वाला ऑप्शन कौन सा है ये बता दीजिए, कौन सा है ऑप्शन आपके पास, ये रहा। तो आपका राइट answer क्या होगा, 3। इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो बताइए कि इसमें ये कैसे आया है, कोई भी अगर पूछना चाहता है तो इसमें पूछ सकता है। किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, चलें आगे। चलो इसका 3 answer है। चलो अगला, ये देखिए आपके सामने दिया हुआ है, इसका answer देखिए। जिसने अगर क्लास ली है, जितने अगर आपने एवरेज की क्लास ली है तो इसका question का answer देना बहुत इजी हो जाएगा, बहुत इजी। इस प्रकार के question भी मैंने करवाए हैं। चलो मैं <clears throat> बता देता हूँ इसका भी। देखो यहाँ पर दिया हुआ है रेशो का, रेशो दिया हुआ है और रेशो में आपको क्या रखना है, बटे में होता है। इसका मतलब क्या होता है, बटे में। ए बटे बी रख दिया, इक्वल दिया हुआ है, सी बटे डी रख दिया, इक्वल दिया हुआ है, ई बटे एफ रख दिया और इसका इक्वल दिया हुआ है 1/2।
ठीक है। जब भी इक्वल दिया हुआ हो ऊपर, ठीक है, तो इसके मतलब है इस ऊपर वाले की वैल्यू आपके पास कितनी है, ये वाली, और नीचे वाले की वैल्यू आपके पास है इस वाली, यानी ए, सी और ई, इन तीनों की वैल्यू आपके पास कितनी दी हुई है, 1 दी हुई है, ध्यान से देखिएगा। और नीचे वाली संख्या जितनी दी हुई है उन संख्या की वैल्यू कितनी है, 2 है, ठीक है। अब देखिए जिसकी वैल्यू रखनी है, ए दिया हुआ है तो 3 रखो, 3 रख दिया है, और ए कितना दिया हुआ है, ए आपके पास 1 है, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। प्लस आपको दिया हुआ 5 इंटू सी की वैल्यू कितनी है, देखो सी भी आपके पास ये दिया हुआ है और इसकी भी वैल्यू आपके पास 1 है, ठीक है। प्लस 7 दिया हुआ है, ई की वैल्यू भी आपके पास 1 है, तो ये आपके पास अलग से हो गया। दूसरी बात आगे चलते हैं, इसमें देखो 3 दिया हुआ है और 3 की बी की वैल्यू कितनी है आपके पास 2 दिया हुआ है, प्लस 5 इंटू डी की वैल्यू कितनी है आपके पास, डी ये रहा और डी की वैल्यू आपके पास वह है 2, ठीक है। और प्लस करोगे 7 और एफ की वैल्यू आपके पास कितनी है, 2 है, इसको भी 2 से मल्टीप्लाई, ठीक है। अब इनको करो, 3 एकम 3 प्लस 5, 5 एकम 5 और 7 एकम 7, ठीक है। इसका तो ये हो गया, रेशो बीच में दिया हुआ है। 3 दूनी आपका बनता है 6, 5 दूनी आपका 10, प्लस 7 दूनी आपका 14, ठीक है। अब इनको ऐड कर लो तो कितना बनेगा, देखो 7 आपका ये रहा, 3 ये रहा, 7 और 3 10 और 5 15 हो गया आपके पास, ठीक है। रेशो आपके पास देखो 14 आपके पास ये है, 6 ऐड कर दिया 20 हो गया और आपका 10 ये 30 हो गया, ठीक है। अगर हम किसी को काटते हैं 15 एकम 15, 15 दूनी आपका 30, यानी आपका रेशो answer कितना होगा, 1:2 आपका राइट क्लियर answer होगा, ठीक है। तो जिसको भी कोई प्रॉब्लम है तो पूछ सकता है कि ये सर कैसे आया है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, क्योंकि इतना टाइम नहीं बचेगा हमारे पास क्वेश्चनों को, इसलिए, ठीक है। और जिन पुरानी क्लासें देखोगे, ठीक है, तो उसमें आपको सब पता चल जाएगा कि क्यों इस प्रकार हुआ है, ठीक है। चलो 20 व्यक्ति आपको दिए हुए हैं और 20 व्यक्ति किसी कार्य को कितने दिनों में करते हैं साथियों, कितने दिनों में करते हैं, 10 दिन में। इसका भी मैंने करवाया था आपको, ठीक है। MDH वाला, MDH, ठीक है, एक मेन है या 10 आदमी है, कितने दिन में करते हैं, ठीक है, और कितने घंटे काम करते हैं, ठीक है। फिर देते हैं आपको कि अलग आपके पास M2 भी दिया हुआ है, D2 भी दिया हुआ है, H पूछा है, ठीक है। इस प्रकार के question देखो, इस question को ध्यान से देखोगे, 20 व्यक्ति दिए हुए हैं, MDH वाला फॉर्मूला बहुत ईजी होगा, ठीक है। 20 व्यक्ति दिए हुए हैं, ठीक है, और किसी कार्य को कितने दिनों में करते हैं, 10 दिनों में करते हैं। D का मतलब हो गया कर सकते हैं। तो बताओ H तो पूछा है, दिया ही नहीं है, तो H को रखने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद में देखो उसने बताया कि 25 व्यक्ति उसे कितने दिन में करेगा। ठीक है, 25 व्यक्ति हैं, उसे कितने दिनों में करेंगे ये बताना है। ठीक है, डे पूछा है, 25 को नीचे से डिवाइड करना है, यही बात है। 25, 5 से करोगे तो आपका 2 बार और 5 से करोगे 4 बार, तो 4 दूनी आपका 8, और 8 क्या है, डेज आपका राइट answer है। 8 दिन में उस काम को पूरा कर लेंगे। ठीक है, तो आपका राइट answer हो गया ए, आपका राइट answer होगा। ठीक है, 8 answer बिल्कुल। टाइम वर्क नहीं चल रहा है आपका, मिक्स जो mcq चल रहे हैं वो सभी question आपको exam की दृष्टि से जो भी question है सीटेट के लिए इंपॉर्टेंट, वो सभी question इसके अकॉर्डिंग होंगे। ठीक है, और जिन्होंने अभी तक क्लासें नहीं देखी है उन सभी को पता चल जाएगा कि किस प्रकार के आपको question देखने को मिलेंगे, और पूरी क्लासें ज़रूर देखिएगा, सीटेट की आपको सभी क्लासें उपलब्ध हो जाएगी। ठीक है, अब देखिए 12 वाला इसमें दिया हुआ है, थोड़ा अलग से था question. ठीक है, वही MDH वाला है, MDH और यहाँ पर है वर्क। ठीक है, इसके बराबर क्या है, M2 D2 H2 बटे आपका W2। ठीक है, 200 अध्यापक हैं, बिल्कुल 200 अध्यापक हैं, मैंने मेन की जगह आपको क्या रखा है 2। ठीक है, 200 इंटू कितने घंटे काम करते हैं, 8 घंटे काम करते हैं, मैंने H की जगह क्या रखा है, 8 घंटे कार्य करके 15 दिन में क्या करते हैं, ये लो 15 दिन में काम कितना करते हैं, 1000 कॉपियां जांच सकते हैं। कितना वर्क किया, 1000 कॉपियां को वर्क को नीचे रखना है, बस इतना सा ध्यान रखना है। चलो M2 कितना है, अब M2 में आगे पढ़ो, यहाँ तक तो आपका क्लियर है। बताओ 500 अध्यापक, 500 अध्यापक हैं, बिल्कुल रख दिया मैंने M2 की जगह, और घंटे कितना दिया हुआ है, 6 घंटे, 6 रख दिया है, इंटू कितने दिन में, कितने दिन दिया हुआ है, दिन पूछा है आपसे, ये लो दिन, और 2000 कॉपियां जांचनी है, कितनी कॉपियां, 200, 2000। ठीक है, अब ये हो गया आपका, आगे पढ़ो। ओके, बहुत अच्छी बात है, ये तो खुशखबरी है, चलो पार्टी हो जाए फिर तो। चलो अब देखते हैं इनको, अब काट लो। ठीक है, आपको डी की वैल्यू निकालनी है बस, सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, डी की वैल्यू। नीचे वाले से नीचे वाले को काट लो, अगर इक्वल में है, कोई प्लस माइनस नहीं है तो 3 जीरो से मैंने 3 जीरो आपके इसके कैंसिल कर दिए। ठीक है, अब देखो ऊपर वाले से ऊपर वाले को काटोगे, 2 जीरो से मैंने यहाँ के 2 जीरो कैंसिल कर दिए, 5 से मैंने 5 3 आपका 15 हो गया। ठीक है, फिर मैंने इसको 2 से काट दिया, 2 3 आपका 6 हो गया, 3 हो गया, और 3 से मैंने इस 3 को कैंसिल कर दिया। इधर आपका सिर्फ और सिर्फ डी बचा है, बचा है ना डी, और कुछ नहीं बचा। और यहाँ पर आपका बचा है कितना, 8 बचा है और 2 बचा है, यानी 8 दूनी आपका 16 बनता है, यानी आपका राइट answer कितना होगा साथियों, बिल्कुल 16 answer है। ठीक है, बहुत अच्छी बात है।
देखो एक टीचर के लिए बहुत अच्छी बात तब होती है जब उसके स्टूडेंट क्वालिफाई करते हैं, ठीक है, उनके लिए उनसे ज़्यादा कोई भी चीज़ मायने नहीं रखती है। चलो तो अब तो सभी का क्लियर है, प्रॉब्लम कहीं नहीं आनी चाहिए, ठीक है। question को अगर पढ़ना, मेरा मकसद ये है कि आप मैथ के क्वेश्चनों को पढ़ना सीख जाओ। अगर जिसने मैथ के क्वेश्चनों को पढ़ना सीख लिया है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो सीटेट का exam भी आपको सभी के नज़दीक है, ठीक है, और क्वालिफाई करना है सभी को, ठीक है। चलो कट करना नहीं आया आपको, देखते हैं क्या करना नहीं आया। देखो ऊपर वाले अगर मल्टीप्लाई में दिया है ना सभी संख्याएं, तो ऊपर वाली ऊपर वाली से कट सकती है और नीचे वाली नीचे वाली से, इक्वल में दिया हुआ हो तब ध्यान रखना, ठीक है। इस चीज में देखो 2 जीरो से मैं नीचे वाली जो संख्या है 100 वाली, इसको देखिए, मैं एक बार पेन कलर चेंज कर लेता हूँ जिससे आपको दिखने में आसानी रहे। देखिए अगर मैंने ये जो 3 जीरो है आपके, ये 3 जीरो से मैंने 3 जीरो कैंसिल कर दिए, ठीक है। ऊपर वाले मैंने 2 जीरो से आपके ऊपर वाले 2 जीरो कैंसिल कर दिए, ठीक है। अगर मैं फिर देखता हूँ यहाँ पर मैंने इसको 2 से आपका ये 3 कैंसिल कर दिया ना, 2 3 6, 3 बार में कैंसिल हो गया। फिर बात करते हैं नीचे तो कुछ बचा नहीं है, अब ऊपर ऊपर वाले को देखते हैं तो देखो 5 से काटोगे, 5 3 आपका 15 हो गया, हो गया कि नहीं, यहाँ पर 3 है और इस 3 से मैंने इस 3 को कैंसिल कर दिया। अब यहाँ पर आपका देखो क्या बचा है, सिर्फ और सिर्फ डी बचा है, मैंने डी यहाँ पर रख दिया, ठीक है। और आपको यह करना है कि आपके पास और क्या क्या चीज़ बची है, 8 बचा है इधर और यहाँ पर 2 बचा है, यानी 8 दूनी आपका 16 बन गया और कुछ बचा ही नहीं है, तो आपका राइट answer डी कितना हो गया, आपका राइट answer डी है, ठीक है। अब ठीक है सभी को, चलो इसको देखते हैं। question नंबर इसमें दिया हुआ है, ठीक है, नंबर सिस्टम वाला है, देखते हैं कितनों का answer सही होगा। नंबर सिस्टम से कई question बनते हैं, ठीक है, इस प्रकार को ध्यान से देखिए। तो विभाजन के नियम भी आप सभी को पूरे देखने हैं। इसमें कहा गया है कि 5 दिया हुआ है, 5 7 5 6, इस प्रकार आपको question दिया हुआ है। किस संख्या को जोड़ने पर 9 से क्या होगा, विभाज्य होगा। तो बात ऐसी है, आप कितना डिवाइड करोगे तो आपको पहले क्या करना है, सीधा ऐड कर लो सभी को, ठीक है। ऐड करने से, और ऐड करने का तरीका भी मैंने अच्छी तरीके से समझाया है, जितना ईजी हो सके। 5 और 5 आपका 10 होता है, 6 दूनी 12 और 1 आपका 13 होता है, ठीक है। अब इन दोनों को ऐड कर लोगे तो आपके पास कितना बनता है, 23। अब एक बात बताइए मेरे को, 23 आपके पास दिया हुआ है। मैंने कहा था कि इन सभी संख्याओं को ऐड करने पर क्या होना चाहिए, 9 से डिवाइड होनी चाहिए। तो 23 आपके 9 की टेबल में नहीं आती है, 9 की टेबल में कितना आता है, 27 आता है। तो 27 बनाने के लिए इसमें कितना ऐड करना पड़ेगा, इसमें ऐड करना पड़ेगा आपको कितना, 4 ऐड करना पड़ेगा, तभी तो आपके पास 27 आता है। ऐड कितना किया, कितना ऐड किया, 4, तो आपका राइट अविभाज्य होगा कितना जोड़ने पर, 4 जोड़ने पर इसमें डिवाइड होगा। ठीक है, तो ये भी आपका क्लियर होना चाहिए। तो इसका राइट answer आप सभी के सामने है बिल्कुल। चलो आगे की तरफ बढ़ते हैं। 13 में ए answer आ गया है, बिल्कुल करेक्ट, ठीक है, ए answer. अब आगे और देखिए, एक question आपके इस प्रकार भी 9 से विभाज्यता का नियम पूछ सकता है। क्या पूछ सकता है, तरीका वही रहना चाहिए, तरीका चेंज नहीं होना चाहिए, क्योंकि तरीका आपको अच्छा इसी प्रकार रहेगा। ठीक है, सबसे बेस्ट यही है। देखो यहाँ पर डिविजिबल बाय 9, यानी 9 से डिविजिबल का पूछा गया है। Then आपको डिजिट इन प्लेस, यानी इस जो स्टार दिया हुआ है इसकी जगह आपको कौन सी संख्या रखनी पड़ेगी ये पूछा है। तो आपको वही तरीका करना है, पहले इन सभी संख्याओं को क्या करना है, आपको ऐड कर लेना है। ठीक है, स्टार वाली जगह को छोड़ देना है, बाकी इन सभी संख्याओं को क्या करना है, आपको ऐड करना है, जिससे आपको पता चले कि क्या बनने वाला है। देखो 7 है आपके पास, 7 में 3 को ऐड करूंगा तो कितना होता है, 10, तो आपके पास ये बनता है। ठीक है, 4 और आपके पास 2 बनता है 6, और 6 में 5 जोड़ूंगा तो आपके पास बनता है 6 5 11। अगर दोनों को ऐड करता हूं तो आपके पास बनता है 21, बनता है कि नहीं। अब एक बात बताइए, आप 9 से डिविजिबल करना चाहते हो, 9 से डिविजिबल करने के लिए आपको इस 27 होते हैं डिविजिबल तो, ठीक है, इसको बनाने के लिए आप कितना ऐड करना चाहते हो, इसमें 6 ऐड करना पड़ेगा, तभी तो 27 होगा और तभी आप 9 से डिविजिबल कर सकोगे। तो आपका राइट answer कितना होगा, 6 आपका answer होगा। तो बिल्कुल सी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट answer होगा। अब तो क्लियर है सभी का, चलो इसका सी ऑप्शन होगा बिल्कुल क्लियर। अब आगे बात करते हैं, इस प्रकार के इकाई वाले संख्याओं का बताना है कि इकाई का अंक क्या होगा। ध्यान से देखोगे तो मैंने आपको बहुत ईजिली और नॉर्मली तरीके से हर चीज़ सिखाई है। ठीक है, जीरो किस प्रकार, अगर फिर भी नॉर्मली आपको भूल भी गए होंगे तो आपको क्या करना है, अंतिम वाली संख्याओं को उठाना है, यानी लास्ट वाली इकाई का अंक ही चाहिए हमको तो। ठीक है, 2 से अगर आप मल्टीप्लाई करोगे 8 से तो कितना हो गया, 8 दूनी आपके पास कितना बनता है, 16 बनता है ना। अब एक को छोड़ दो, हमें तो इकाई चाहिए, इकाई का अंक। अब आपके पास 6 दिया हुआ है, 6 से मैंने 6 से मल्टीप्लाई किया तो बनता है, मैंने आपको बताया था कि 1 हो, 5 हो, ठीक है, 0 हो, 6 हो, इन संख्याएं जब भी आज पीछे रहती है और ये संख्या पीछे रहती है तो उसी संख्या से मल्टीप्लाई होती है, तो आपके पास संख्या वही रहती है। तो 6 6 36, तो 6 इसके होगा। ठीक है, यानी इकाई का अंक कितना होगा, 6 होगा। तो आपको इकाई का अंक पूछा है तो इकाई का अंक आपके पास डी ऑप्शन होगा। ठीक है, तो 15 में आपका राइट answer क्या होगा, डी ऑप्शन आपका राइट होगा।
ठीक है, ठीक है, तो आज के लिए इतना ही होगा। ठीक है साथियों, टाइमिंग भी पूरा हो चुका है और question भी आपके पूरे हो चुके हैं। ठीक है, अब आपको देखना है, आप पूछ रहे हो कि क्लासें कहाँ मिलेगी। जो भी नए विद्यार्थी जुड़े हैं, आपको अगर क्लासों में प्रॉब्लम आ रही है तो जितना भी कवर कर सकते हो आपको पुरानी क्लासें मिल जाएगी, बिल्कुल इजी तरीके से है आपके question के अकॉर्डिंग। ठीक है, जो भी आपको question पूछे जाते हैं उसमें आपको कहीं प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है, एक एक चीज़ आपको बेसिक से समझाई गई है। जैसे अभी हमने यहाँ क्लास की, वैसे ही आपको क्लासों के अंदर आपकी क्लासें थोड़ी लंबी मिलेगी, यानी 2-3 क्लास होगी एक क्लास की, इसलिए आपको थोड़ा टाइम लग सकता है, लेकिन आपको इस तरीके से समझाया गया है उसमें कि आपको कहीं भी प्रॉब्लम ना आ सके। ठीक है, और जिसको अभी तक वीडियो नहीं मिले हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए और प्लेलिस्ट के अंदर जाते ही आपको यहाँ पर मिलेंगे ugc net वाले और आगे मिलेंगे आपको CTET वाले। CTET में आपको इसी प्रकार 3 चीज़ें खुली मिलेगी और आपको यहाँ पर इस प्रकार का एक निशान मिलेगा, उस निशान पर दबाओगे तो आपकी और CTET वाली क्लासें खुल जाएगी, जिससे आपको क्लासें मैथ भी वहाँ मिल जाएगी। इस प्रकार का निशान दिया हुआ है और वहाँ पर आपको CTET वाली क्लासें भी मिल जाएगी। प्लेलिस्ट के अंदर जाओ, ठीक है, प्लेलिस्ट के अंदर जाने से आपको इस प्रकार यहाँ पर ugcnet की मिल जाएगी और CTET की मिल जाएगी। और CTET के अंदर आपको इस प्रकार 2-3 क्लासें देखने को मिलेगी। उसके आगे यहाँ पर 3 क्लासों के बाद में एक चिन्ह होगा, उसको दबाना, उसके आगे सारी क्लासें आपको वहाँ देखने को मिल जाएगी। ठीक है, और दोस्तों अभी तक जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक है, और बेल आइकन है, बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे आपको क्लास की इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। ठीक है, और आपको दोस्तों सभी दोस्तों से निवेदन है, अपना फीडबैक जरूर देकर जाएं। ठीक है साथियों, जैसा भी फीडबैक हो, आपको क्लास अच्छी लगी हो तो अपना फीडबैक किस प्रकार अपना फीडबैक जरूर देकर जाएं। मिलते हैं कल फिर क्लास के अंदर। ठीक है, ओके बाय, टेक केयर, और तैयारी अच्छे से करते रहना। ऑल the best आप सभी को। मिलते हैं फिर कल की क्लास के अंदर।